नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें मध्य प्रदेश NHM community health officers MP CHO की पोस्ट के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। इसमें दोस्तों Nursing के क्वेश्चन मैंने यहाँ पे कवर किए, साथ ही साथ जीके जनरल नॉलेज के भी सवाल इसमें आप पे रहने वाले हैं। आप सभी को बताना चाहता हूँ ये पार्ट नंबर 22 है। इससे पहले 21 अलग-अलग पार्ट यहाँ पे आ चुके हैं। अगर आप सभी लोग MP CHO की परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो आप सभी लोग ये सभी पार्ट्स आप लोग वॉच जरूर कर लें। और अभी तक आप सभी लोगों ने ये पार्ट्स अभी तक नहीं देखे तो कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। इसी वीडियो के नीचे आपको जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने आपको सभी पार्ट्स की प्रोवाइड करा दी। अगर आप लोग एग्जाम देने जा रहे हैं तो सभी पार्ट्स आप लोग वॉच करके जरूर जाना। काफ़ी सवाल आपको इन्हीं पार्ट्स में से आपकी परीक्षा में आपको रिपीट देखने को मिलने वाले हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। MP NHM CHO आगे और भी पार्ट आपको मिलने वाले हैं। कोई भी जानकारी अब आपसे आप बिना छूटे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। MP NHM CHO हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को, बढ़ जाते हैं अपने पहले सवाल की ओर। तो दोस्तों पहला जो सवाल आप सभी लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, nosocomial pneumonia is pneumonia that is acquired from. तो दोस्तों नोसोकोमियल जो निमोनिया है, ये निमोनिया कहाँ से ये एक्वायर होता है या फिर हम लोग कहें पाया जाता है। तो आप लोगों को ऑप्शंस दे दिए गए, the community, home, hospital environment, none of the above. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। राइट आंसर क्या रहेगा? तो दोस्तों नोसोकोमियल जो निमोनिया है ये हॉस्पिटल के एनवायरनमेंट से एक्वायर होता है। और इस सवाल का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे रहने वाला है, तो उसको आप लोग याद रखेंगे। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आप लोगों से जो पूछा जा रहा है, नवजात पुनर्जीवन में सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्रभावी कदम है। तो आप सभी लोग को ऑप्शंस दे दिए गए, stimulation, ventilation, chest compression, administrating drugs. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्रभावी कदम नवजात के पुनर्जीवन को लेकर यहाँ पे क्या रहेगा?
तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है वेंटिलेशन यहाँ पे ये रहने वाला है। ऑप्शन नंबर टू इसका सही विकल्प रहेगा। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। अगला सवाल पूछा जा रहा है, नवजात शिशु के प्रसव के बाद गर्भनाल को बंद कर देना चाहिए और निम्न समय में भीतर काट देना चाहिए। तो जो नवजात शिशु के प्रसव के बाद जो गर्भनाल रहती है इसको यहाँ पे बंद कर दिया जाता है और कितने समय में इसको काट देना चाहिए, तो आपको समय बताना है। एक से तीन सेकंड, एक से तीन मिनट, पाँच से दस minute, none of the above. तो जल्दी से बता दें समय यहाँ पे कितना रहता है, कमेंट बॉक्स में टाइप करें इसका आंसर। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है एक से तीन मिनट यहाँ पे रहने वाला है। ऑप्शन नंबर टू सही विकल्प यहाँ पे रहेगा। इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप लोग आंसर को आप लोग याद रखें। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप लोगों से यहाँ पे पूछा जा रहा है, प्रसव के दौरान गर्भाशय ग्रीवा सर्विक्स को मुलायम और इसके फैलाव को सुविधाजनक बनाने के लिए कहा जाता है। तो दोस्तों क्या कहा जाता है सर्विक्स को मुलायम और इसको फैलाने को? और ऑप्शंस आपको यहाँ पे दे दिए गए, Hegar sign, Goodell sign, Braxton Hicks sign, none of the above. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है गॉडेल साइन यहाँ पर रहेगा और ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही विकल्प रहने वाला है, तो उसको आप लोग याद रखेंगे। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों अगला प्रश्न आप लोगों से पूछा जा रहा है, the hormones that doesn't cross the placenta are. तो कौन से हार्मोन्स आप लोगों को नीचे ऑप्शंस में दिए जा रहे हैं जो कि प्लेसेंटा को क्रॉस यहाँ पे नहीं करते? तो आपको विकल्प दे दिए गए thyroxine, steroids, insulin, thyroxine, insulin, steroids, parathormone, calcitonin. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में आप लोग टाइप कर दें, राइट आंसर क्या रहेगा। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है पैराथ्रोमोन और कैल्सीटोनिन यहाँ पर रहेगा। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। तो इन हार्मोन्स को आप लोग याद रखें और ये दोनों हार्मोन्स प्लेसेंटा को क्रॉस यहाँ पे नहीं करते। इंपॉर्टेंट सवाल था। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न आप लोगों से पूछा जा रहा है, the hormones involve in the functioning of male reproductive system. तो कौन-कौन से हार्मोन्स हैं जो कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को फंक्शनिंग में यहाँ पे कार्य करते हैं, इन्वॉल्व यहाँ पे रहते हैं और शामिल होते हैं। तो आपको यहाँ पे विकल्प दे दिए गए, follicle stimulating hormone, oxytocin, luteinizing hormone, इसके बाद follicle stimulating hormone, testosterone, luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, oxytocin, testosterone और फोर्थ जो ऑप्शन है follicle stimulating hormone, prolactin, testosterone. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के फंक्शनिंग में कौन से हार्मोन्स यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, इन्वॉल्व रहेंगे, शामिल यहाँ पे रहने वाले हैं। तो बिल्कुल देख सकते हैं फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है चारों ऑप्शन में यहाँ पे कॉमन रहेगा और इसका जो राइट आंसर है आप सभी लोग को मैं बता देता हूँ, टेस्टोस्टेरोन ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन यहाँ पे रहने वाला है। तो ऑप्शन नंबर जो सेकंड है इसका सही विकल्प यहाँ पे ये रहने वाला है, इसको आप लोग जो है याद रखेंगे। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप लोगों को यहाँ पे याद रखना ही है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों अगला जो प्रश्न है ये काफ़ी बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है, the normal chromosome complement in males are. तो आप लोगों को यहाँ पे बताना है नॉर्मल क्रोमोसोम्स कॉम्प्लीमेंट मेल्स में यहाँ पे कितना रहता है, forty five X Y, forty six X X, forty six X Y और फोर्टी सिक्स वाई वाई। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दें नॉर्मल क्रोमोसोम्स यहाँ पे मेल्स के लिए यहाँ पे क्या रहेगा। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है फोर्टी सिक्स एक्स वाई यहाँ पे रहने वाला है और ऑप्शन नंबर जो थ्री है इसका सही विकल्प रहेगा। बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला सवाल जो आप लोगों से पूछा जा रहा है, रक्त प्रतिक्रिया के मामले में आप कौन सा तत्काल Nursing हस्तक्षेप हस्तक्षेप करेंगे? तो आप लोगों को बताना है रक्त की प्रतिक्रिया है और इस मामले में कौन सा यहाँ पे Nursing स्टेप यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पहला जो ऑप्शन है इन्फॉर्म द फिजिशियन, फिजिशियन को इन्फॉर्म करेंगे। अगला जो ऑप्शन है inform blood bank, blood bank को आप लोग सूचित करेंगे। Monitor vital signs means vital signs को मॉनिटर आप लोग करेंगे। और लिखा है stop the transfusion immediately and monitor vital sign. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें।
तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है stop the transfusion immediately and monitor vital signs. तो ऑप्शन नंबर जो फोर है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है, इसको आप लोग याद जरूर रखें और यही स्टेप यहाँ पे फॉलो किया जाएगा रक्त की प्रक्रिया में और ये Nursing स्टेप आपको यहाँ पे फॉलो करना होगा। तो अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो दोस्तों अगला प्रश्न आप लोगों से जो पूछा जा रहा है, notifiable diseases as per W H A W H O under I H R R. तो दोस्तों आपको बताना है I H R के अंतर्गत नोटिफाइल जो यहाँ पे डिसीजेज है डब्ल्यू एच ओ के तहत, तो आप लोगों को डिसीजेस के नाम बता देंगे cholera, plague, yellow fever, polio, tetanus, typhoid, hepatitis, plague, yaws, influenza, cholera, polio, influenza. तो I H R में कौन कौन सी डिसीज़ रहती हैं डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक, तो आप सभी लोग यहाँ पे बता दें कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर क्या रहेगा, कौन कौन सी डिसीज़ यहाँ पे रहने वाली हैं। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है कॉलेरा, प्लेग और येलो फीवर यहाँ पे रहने वाला है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर जो वन है इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है और इसके डिसीजेस के नाम आप लोग याद रखें और ये इंपॉर्टेंट सवाल था। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला जो सवाल है पूछ लिया गया है छः, ट्यूबरक्लोसिस रोग किस बीमारी की प्रगति को तेज करता है? तो आसान सा सवाल है, ट्यूबरक्लोसिस जो डिसीज़ है कौन सी बीमारी मीन्स कौन से डिसीज़ की प्रोग्रेस को यहाँ पे जो है इंक्रीज कर देता है, तेज कर देता है। तो ऑप्शंस दे दिए गए asthma, H I V, leprosy, rubella. तो जल्दी से आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। इजी सवाल है, आपको यहाँ पे आना चाहिए, कोशिश करें इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है एच आई वी है और ऑप्शन नंबर टू इसका सही विकल्प यहाँ पर रहने वाला है, इसको आप लोग याद रखेंगे। और अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो अगला प्रश्न पूछ लिया गया, which behavioural risk factor contribute to a person developing a non communicable disease. तो आप लोगों को यहाँ पे बताना है कि कौन सा यहाँ पे फैक्टर है जो कि कंट्रीब्यूट करता है, जो कि यहाँ पे जोड़ता है किसी पर्सन को उसमें डेवलप होने वाले नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस को। तो आप लोगों को यहाँ पे विकल्प दे दिए गए physical inactivity, harmful alcohol consumption, tobacco use, all of the above. Means कोई भी इसमें शारीरिक यहाँ पे एक्टिविटी कोई भी नहीं है। हार्मफुल अल्कोहल कंजप्शन मीन्स शराब का सेवन, टोबैको यूज़ मीन्स तम्बाकू का यहाँ पे सेवन, और फोर्थ जो ऑप्शन है सभी। तो आप सब लोग बता दें कमेंट बॉक्स में राइट आंसर क्या रहेगा। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव यहाँ पे रहने वाला है। फिजिकल इनएक्टिविटी भी है, हार्मफुल अल्कोहल कंजप्शन भी है, टोबैको यूज़ भी है, और ये सारे जो फैक्टर्स हैं कंट्रीब्यूट करते हैं किसी पर्सन को डेवलप होने में नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस में। तो आप सभी लोग को याद रखना है तीनों यहाँ पे एक्टिविटी यहाँ पे रहने वाली है। All of the above option number four इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो दोस्तों अगला प्रश्न है पूछ लिया गया है, in which communicable disease the acid fast bacilli test is positive. तो आप लोगों को बताना है कौन सी डिसीज़ में एसिड फास्ट बेसिली टेस्ट जो है पॉजिटिव यहाँ पे पाया जाता है। तो टेटनस लेप्रेसी है, क्या डिप्थीरिया टेटनस है, और अगला जो यहाँ पे ऑप्शन है पोलियोमाइलाइटिस एंड टेटनस, और फोर्थ जो ऑप्शन है ट्यूबरक्लोसिस एंड लेप्रेसी। तो जल्दी से बता दें कमेंट बॉक्स में राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है ट्यूबरक्लोसिस एंड लेप्रेसी है, और इन दोनों डिसीज के नाम आप लोग याद रखें। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। बढ़ जाते हैं अपने अगले सवाल की ओर। तो अगला जो प्रश्न है पूछ लिया गया है, जन्म से पहले बच्चों के फेफड़ों में एल्वियोली प्रस्तावित किए जाते हैं और निम्न भरा जाता है। तो जन्म से पहले बच्चों के जो लंग्स हैं उनमें एल्वियोलीज जो है यहाँ पे प्रस्तावित किए जाते हैं और इसमें क्या भरा जाता है तो आपको बताना है, क्या एयर भरी जाती है, क्या फ्लूइड भरा जाता है, क्या ब्लड भरा जाता है, या फिर दोस्तों मैकोनियम यहाँ पे भरा जाता है। तो कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बता दें, करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है फ्लूइड है, तरल यहाँ पर रहेगा, और ऑप्शन नंबर टू इसका सही विकल्प यहाँ पे रहने वाला है। अब बढ़ जाते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला जो सवाल है आप लोगों से जो पूछा जा रहा है, in adult anuria refers to urine output less than. तो वयस्क में जो अनुरिया होता है इसमें यूरिन का जो आउटपुट है कितना यहाँ पे आ, कम रहता है पर एम एल पर डे के हिसाब से। तो देखिए विकल्प आपको दे दिए गए हैं fifty M L per day, hundred M L per day, one fifty M L per day, two hundred M L per day. तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बता दें। तो दोस्तों देखिए इसका जो राइट आंसर है hundred M L per day यहाँ पे रहने वाला है, और ऑप्शन नंबर टू इसका सही विकल्प यहाँ पे रहेगा।
अगला जो प्रश्न है आप लोगों से यहाँ पे जो पूछा जा रहा है, Heimlich manoeuvre is performed to. तो हेमलिक जो मैन्यूवर है ये क्यों परफॉर्म किया जाता है? To treat insufficient breathing, to improve circulation, to remove blockage from victims airway, to provide effective ventilation. तो आप सभी लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप कर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है आप सभी लोग को बताना चाहता हूँ, to remove blockage from victims airway. Hindi में आप पे देखिए लिखा है पीड़ित की सांस के रुकावट को दूर करना। तो आप सभी लोग जो है इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे ये रहने वाला है। और इसीलिए ये परफॉर्म यहाँ पर किया जाता है कि पीड़ित की जो सांस में जो रुकावट है इसको यहाँ पे दूर किया जाए। तो दोस्तों ये तो थे क्वेश्चन Nursing के। अब मैं आपको डायरेक्टली जीके के क्वेश्चंस की ओर आपको यहाँ पे ले चलता हूँ और आप सभी को बताना चाहता हूँ जीके के जितने भी क्वेश्चन आज मैंने इस वीडियो में कवर किए मध्य प्रदेश से संबंधित यहाँ पे रहने वाले हैं। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ही मैंने इनमें यहाँ पे कवर किए और डायरेक्टली मैं आपको जनरल नॉलेज के सवाल की ओर आपको यहाँ पे ले चलता हूँ। तो दोस्तों पहला जो सवाल यहाँ पे जो मैंने कवर किया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग जो है इसका हेडक्वार्टर इंदौर में है, तो ये आप लोग इसको याद रखेंगे। इसके बाद दोस्तों अगला जो प्रश्न है पूछ लिया गया है, मध्य प्रदेश में न्यूनतम तापमान किस स्थान पर रहता है? तो मिनिमम टेम्परेचर आप लोगों से पूछा जा रहा है मध्य प्रदेश में कहाँ पे ये रिकॉर्ड किया जाता है, तो ये पचमढ़ी में रहता है, तो इसको भी आप लोग याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? तो जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है चंदेरी जो स्थान है मध्य प्रदेश में ये साड़ियों के लिए यहाँ पे ये प्रसिद्ध है, फेमस है। और चंदेरी जो यहाँ पे जो आर्ट है ये साड़ियों से संबंधित यहाँ पे रहेंगी। इसके बाद दोस्तों अगला जो सवाल है इसमें आप लोगों से पूछा जा रहा है, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क किस जिले में है? तो दोस्तों देखिए सबसे छोटा नेशनल पार्क कौन सा यहाँ पे जिला डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का? तो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क डिंडोरी जिले में स्थित है। यह एक जीवाश्म पार्क है जो कि मात्र 270 किलोमीटर में फैला हुआ है। तो डिंडोरी जिला जो है मध्य प्रदेश का, इसमें सबसे छोटा नेशनल पार्क है और ये जीवाश्म पार्क यहाँ पे 270 किलोमीटर में यहाँ पे ये फैला हुआ है। इसके बाद अगला प्रश्न है पूछ लिया गया है, उदयगिरी की गुफाएँ कहाँ पे स्थित हैं? तो ये विदिशा है, इसका राइट आंसर विदिशा रहेगा। उदयगिरी की जो गुफाएँ विदिशा में है। इसके बाद जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी कहाँ पे स्थित है? तो जवाहरलाल नेहरू जो पुलिस एकेडमी है ये सागर जिले में है, तो उसको भी आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे।
अगला प्रश्न है, पूछ लिया गया तानसेन का वास्तविक नाम क्या था? तो तानसेन का जो वास्तविक नाम था रामतनु पांडे था, तो इसको भी आप लोग जो है इसको याद रखेंगे। बढ़ जाते हैं दो और जो सवाल यहाँ पे जो बचते हैं, राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये ग्वालियर जिले में है राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय, तो इसको भी आप लोग याद रखें। अंत जो अगला जो प्रश्न है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछ लिया जाता है बार बार ये, कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरती है? तो दोस्तों आपको बताना है कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने डिस्ट्रिक्ट से यहाँ पे होकर गुजरती है। तो चौदह यहाँ पे ज़िले हैं और आप सभी लोग को ये याद रखना है चौदह जिलों से ये होकर गुजरती है। तो दोस्तों ये तो थे Nursing और जीके जनरल नॉलेज के सवाल, और जैसा कि मैंने आपको बताया इससे पहले वाले पार्ट्स आप लोग ज़रूर वॉच कर लें। और MP CHO का एग्ज़ाम अगर आप लोग देने जा रहे हैं तो सभी पार्ट्स आप लोग देखकर ज़रूर जाना। काफ़ी प्रश्न जो है आप लोगों की परीक्षा में इन्हीं पार्ट्स में से रिपीट आपको देखने को मिलने वाले, तो इसी वीडियो के नीचे जाएं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी पार्ट्स की आपको लिंक मिल जाएगी, एक एक करके सभी पार्ट्स आप लोग वॉच कर लेना। इसके अतिरिक्त एक और इन्फॉर्मेशन है, यदि आप सब लोग चाहते हैं मध्य प्रदेश एन एच एम दो हज़ार उन्नीस सी एच ओ के एग्ज़ाम पेपर और इसी के साथ साथ 2020 के और इसी के अतिरिक्त यहाँ पे 2021 के, तो तीनों साल के क्वेश्चन पेपर मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल हैं। ये छः क्वेश्चन पेपर टोटल यहाँ पर आएंगे 2019, 2020 और 2021 के। पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी ये छः क्वेश्चन पेपर की। इसके लिए आपको हमें वन फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट आपको करना होगा। डेढ़ सौ रुपये का पेमेंट जैसे ही आप लोग कर देंगे, छः क्वेश्चन पेपर की आपको पीडीएफ फाइल मिलने वाली है MP C H O previous year papers की। और इसके लिए आपको हमारा जो चैनल का व्हाट्सएप नंबर है seven four one double five four three six five nine, ये चैनल का हमारा व्हाट्सएप नंबर है। व्हाट्सएप पे आप लोग हमें मैसेज कर दें, सारी जानकारी आप लोगों को प्रोवाइड करा दी जाएगी। और दोस्तों काफ़ी प्रश्न आप लोगों के प्रीवियस MP CHO के जो एग्ज़ाम हुए इन्हीं में से ही आप लोगों को रिपीट देखने को मिल जाएंगे। और एग्ज़ाम का लेवल क्या था, कौन-कौन से टॉपिक से प्रश्न आपके कवर किए गए थे, तो ये सारी जानकारी भी आप लोग उनमें चेक कर लेना। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे और भी पार्ट आपको मिलने वाले हैं, कोई भी जानकारी छूटना नहीं चाहिए। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें। MP NHM CHO हर इन्फॉर्मेशन इसी तरीके से आगे भी पाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.